उद्यपूर चिकिस्षा एवं स्वास्थ विभाग द्वारा ग्रामिन छेत्र के लोगों को स्थानी स्थानी स्थार पर विशेशग्य चिकिस्षकों की सेवाई उपलत कराने है तू 14 नॉवंबर से आयुजित किये जा रहे मुख्यम मंतरी निरोगी राजिस्थान चिरन जीवी स्वास्थ शिविद कारिकरम के अंतरगत आज मावली ब्लॉग में सामुदाएक स्वास्थ केंद्र मावली पर मेगा शिविद का आयुजिन किया गया जिसमें विशेशग्य चिकिस्षकों की सुविधाओं के साथ साथ जीला इस्थर की मेडिकल बोर्ट टीम द्वारा जब दिव्यांग एवं सिलिकोसिस वरिजों को मेडिकल साथिफिकिर जारी किये गए तो ग्रामिडों के चेहरे पर मुस्कान दोर पड़ी जिर प्रमान पत्त्रों को बनवाने जाहां पहले लोगों को जीला मुख्याले जाना पड़ता था उन्ही को आज स्थानीं स्थाणी इस्तर पर अपने गाउं में बनता देख लोगों ने स्वास्त विवा द्वारा आयोजित हो रहे इन शिवरों की खूप सरहाना की सामुताइक स्वास्त केंदर मावली में आयोजित हुए जीले के इस पर्थम मेगा कैमेंपन लोगों ने स्वास्त के पर्थी जागूरता दिखाई टे हुए विशच्च गों से प्रामश लिया वेवा मिस्वास्त जाज करवा निशुल दवाय प्राप्त की जीले के स्वास्ति भाग के मुखिया CMHO डौक्टर दिनेश खराडी ने स्वेम शीव मेगा शीविर का दोरा कर मिल रही सुविदाओ का जायजा लिया इस दोरान उन्होंने लाबार्तियों से समबात कर शीविर में मिल रही सुविदाओ के बारे में भी जांकारी ली डौक्टर खराडी ने बताया कि 14 नौमबर से परते ग्राम 25 तरफ़ मुख्या मंतिर चिरिन जीविस वास शीविरों का आयोजित किया जा रहा है जिसमें रेफर होने वाले मरेजों के उपचार है तूब ब्लोक इस तरी मेगा शीविर आयोजित किया रहा है इसके तहट पहला ब्लोक इस तरी मेगा शीविर आयोजित किया गया शीविर में 120 दिव्यांग जनों को आर एंटी मेडिकल कॉलेज से आय मेडिकल बौर्ड द्वारा मेडिकल सर्टिफिक्ट जारी किया गया अब 5 जनवरी को लसाडिया ब्लोक में आयोजित होगा दूसरा चिरन जिविस स्वास्त मेगा शीविर CMHO डॉक्टर दिनेश खराडी ने बताया कि सोड़ा मास तक आयोजित होने वाले इस स्वास्त शीविरों में कुल 21 मेगा शीविर आयोजित किये जाएंगे निर्धारित कारिकरम के अनुसर अगला मेगा शीविर 5 जनवरी को लसाडिया ब्लोक में आयोजित किया जाएगा